पेशे से doctor Lakshmi Sehgal Madras medical college से मेडिकल की शिक्षा के बाद सिंगापुर चली गई। 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जब अंग्रेजों ने सिंगापुर को जापानियों को समर्पित कर दिया, तब उन्होंने घायल युद्धबंदियों के लिए काफी काम किया। जुलाई 1943 में जब नेताजी Subhas Chandra Bose सिंगापुर आए तो डॉक्टर लक्ष्मी भी उनके विचारों से प्रभावित होकर नेताजी की सेना में शामिल हो गई। Azad Hind Fauj की पहली महिला रेजिमेंट रानी झांसी रेजिमेंट में डॉक्टर लक्ष्मी ने कैप्टन पद पर कार्यभार संभाला। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद ब्रिटिश सेना की ओर से पकड़े गए आजाद हिंद सैनिकों में डॉक्टर लक्ष्मी भी थी। जुलाई 1946 को भारत लाए जाने के बाद उन्हें बरी कर दिया गया। 1947 में कर्नल प्रेम कुमार सहगल से विवाह के बाद वो कानपुर आकर बस गई और वंचितों की सेवा में लग गई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्वतंत्रता आंदोलन में उनके महत्वपूर्ण योगदान और संघर्ष को देखते हुए उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। आजीवन राष्ट्र की सेवा में तत्पर डॉक्टर लक्ष्मी ने कानपुर में 23 जुलाई 2012 को अट्ठानवे साल की उम्र में आखिरी सांस ली। Bureau report, Rajya Sabha TV.